तो दोस्तों ऑनलाइन घर बैठे आप Malaysia का वीज़ा सिर्फ अट्ठाईस सौ रुपये में कैसे ले सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी दी है इस वीडियो में। और अगर आप by road जाना चाहते हैं Thailand से Malaysia तो उसकी वीडियो भी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो ये पूरी Playlist है India से Malaysia तक by road border cross करके कैसे जाते हैं, तो वो भी आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो आइए जल्दी से चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। वीज़ा फॉर Malaysia लिखेंगे तो आप देख सकते हैं ये ऊपर जो है इन्हें छोड़ देना, ये सब एजेंट वगैरह की साइड है। तो नीचे आते हैं तो ऑफिशियली Malaysia visa ये वाली जो साइड है इस पर क्लिक करना है। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको, तो आप सीधा क्लिक करके यहाँ पहुँच जाएंगे Malaysia ऑफिशियल साइट पे। यहाँ पे दो ऑप्शन है, I am new and returning user. तो यहाँ पे I am new पे क्लिक करके आपको बता देता हूँ, मैं ऑलरेडी मेल आईडी को रजिस्टर कर चुका हूँ क्योंकि मैं वीज़ा ले चुका हूँ। तो यहाँ पे I am new पे जाएंगे तो यहाँ सिर्फ आपको अपनी जो डिटेल यहाँ पे देनी है, नाम है, डेट ऑफ बर्थ है और passport की, और यहाँ पे कर देना है इसे रजिस्टर। जैसे ही आपकी मेल आईडी रजिस्टर्ड हो जाएगी तो रिटर्निंग यूज़र पे जाना है, उसी मेल आईडी पासवर्ड के साथ यहाँ पे हमें साइन इन कर लेना है। तो जल्दी से साइन इन कर लेते हैं दोस्तों। तो साइन इन करने के बाद हमारा जो फर्स्ट पेज है ये लिस्ट ऑफ एप्लीकेशन आएगा और ये कुछ ऊपर हदायतें हैं दी हुई हैं। तो ये मैंने पहले अप्लाई किया था, वो मेरी एप्लीकेशन है। हम सीधा अप्लाई न्यू पे जाते हैं। अप्लाई न्यू पे जाते हैं तो यहाँ पे दिया हुआ छः जून की छुट्टी है वगैरह छोड़ दीजिए। और यहाँ हमारे सामने तीन ऑप्शन है, टूरिस्ट, स्टूडेंट और एक्सपीरेटर। क्या है समझने, किसी को समझ में आए तो ज़रूर बता देना इंग्लिश वर्ड। तो यहाँ अलर्ट के बाद प्रोसीड कर देना है हमें। प्रोसीड करने के बाद मेन जो पेज है हमारा पर्टिकुलर्स ऑफ एप्लीकेशन, यहाँ पे जो भी हमें अप्लाई करने के लिए सबमिट करना है वो यहाँ पे है। यहाँ हमें अपनी फ़ोटोग्राफ जो है वो यहाँ पे अटैच करनी है। तो सारे documents मैंने देखिए पहले ही एक फोल्डर बना के रखा हुआ है। तो वो यहाँ फ़ोटो के बाद यहाँ पे हमें passport का जो फर्स्ट पेज है वो यहाँ पे हमें अटैच करना है। तो इसे स्कैन करके आप पहले ही रख लें passport का फर्स्ट एंड लास्ट पेज। तो यहाँ पे हमें अभी लास्ट पेज है वो अटैच करना है। तो यहाँ ये passport होने के बाद अभी यहाँ पे है फ़्लाइट का रिटर्न टिकट, तो ये भी आपको करवा के रखना पड़ेगा Malaysia के लिए। तो यहाँ रिटर्न टिकट के बाद होटल बुकिंग है, होटल बुकिंग का भी आपको एक दिन का कहीं ना कहीं जो Malaysia में बुक करना पड़ेगा। तो यहाँ कुआलालंपुर का जो होटल बुकिंग मैंने यहाँ पे लगा दिया है, बाकी ऑप्शनल है उसे छोड़ दीजिए। और यहाँ पे Visa of type tourist हो गया है। यहाँ पर आर्टिकल एप्लीकेंट के लिए अपना जो सरनेम है वो डालिए, यहाँ पे नेम डालिए और यहाँ पे हमें अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। तो जल्दी से डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद हम नेशनैलिटी इंडिया और यहाँ पे मेल कर दीजिए, फीमेल है तो फीमेल कर दीजिए और यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर डालना है। ये मेरा असली फ़ोन नंबर नहीं है दोस्तों, आप फ़ोन ना ही करें। तो यहाँ पे ट्रैवल डॉक्यूमेंट इंटरनेशनल पासपोर्ट है, उसके बाद कंट्रीज यहाँ से इशू हुआ है तो यहाँ इंडिया आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको पासपोर्ट नंबर आपका डालना है, उसके बाद पासपोर्ट इशू डेट और एक्सपायरी डेट, जैसे हम हर कंट्री का वीज़ा लेने के लिए डालते हैं। तो जल्दी से यहाँ पे मैं इशू और एक्सपायरी डेट डाल देता हूँ। और उसके बाद ये दोस्तों यहाँ पे Malaysia का एड्रेस है और एड्रेस हम यहाँ से किसी भी एक होटल का ले लेते हैं। तो कुआलालंपुर के ये होटल का मैं एड्रेस यहाँ पे कॉपी करके नेट से यहाँ पेस्ट कर देता हूँ जल्दी से। आप जो भी होटल की बुकिंग करेंगे उसका एड्रेस यहाँ पे डाल देना और दूसरी साइड पे जो हमारा पासपोर्ट एड्रेस है वो डाल देना है हमें। उसके बाद नेक्स्ट कर देंगे यहाँ पे। तो यहाँ Malaysia गवर्नमेंट माई से ये पढ़ने का ओके कर दें। ओके करने के बाद टर्म एंड कंडीशन है, आई कन्फर्म दैट पे प्रोसीड कर देंगे। और ये यहाँ पे थोड़ा दोस्तों लोग फंसते हैं, फ़ोटो को यहाँ पे री एडिट करना पड़ता है, मतलब एक बार आपको एडिट करना ही पड़ेगा, एक्यूरेट फ़ोटो नहीं होती है। तो यहाँ देख सकते हैं बॉक्स के अंदर जो लाइंस बनी हुई है ना, ये लाइंस को आपका हेड के ऊपर लेके जाना है। और देखिए मैंने अभी रिसाइज करके अटैच कर दिया, वीडियो ज़्यादा ना लंबी हो इसलिए। तो उसके बाद हमें यहाँ पे कंफर्म करना है, प्रोसीड कर देना है। तो ये हमारी जो पूरी डिटेल है यहाँ पे फिल हो चुकी है। इसे एक बार आप अच्छी तरह से पढ़ लें क्योंकि ये लास्ट पड़ा है, हमें यहाँ पे पेमेंट करनी है। तो कार्ड सेलेक्ट करने के बाद पे पे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। तो आप देख सकते हैं प्रोसीड पे पे करते ही यहाँ पे एक सौ छप्पन पॉइंट चौबीस रिंगट जो फीस है Malaysia की वो यहाँ पे हमें पे करनी है। तो आप अपने किसी भी कार्ड से पेमेंट यहाँ पे कर सकते हैं। देखिए पेमेंट का ऑप्शन कार्ड भरने के बाद एक सौ छप्पन रुपये, अट्ठाईस सौ रुपया बनेगा इंडिया के हिसाब से। तो जैसे ही आप पे नाउ पे क्लिक कर देंगे तो आपका वीज़ा एक आधे दिन में आ जाएगा और आपको मेल आ जाएगी। यहाँ पे लिख, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यू एप्लीकेशन लिखा है, यहाँ पे अप्रूव्ड लिख के आ जाएगा। तो ये बहुत ही आसान तरीके से आप घर बैठे अपना जो Malaysia का वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।